हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो ये मेरे यूट्यूब का सबसे पहला वीडियो है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आए। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ chicken dum biryani की रेसिपी। तो जैसे कि आप देख रहे हो, यहाँ पे मैंने गैस पे दो पतीले चढ़ाए हैं और एक पतीले में मैं ऐड कर दूँगा ढाई लीटर पानी। पानी डालने के बाद इसे मैं कवर करके उबालने के लिए छोड़ दूंगा। जब तक हमारा पानी उबल रहा है तब तक हम दूसरी तरफ चिकन का मसाला रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है चार बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद इसमें मैं कुछ खड़े मसाले ऐड करूँगा, जैसे कि दो तेज़पत्ता, चार पाँच लौंग, चार पाँच काली मिरी, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा। तो ये सब डालने के बाद उसके बाद मैं ऐड कर रहा हूँ तली हुई प्याज। तो चार प्याज को मैंने काट कर फ्राई कर लिया था और अभी मैं इसे क्रश करके इसमें मिक्स कर दूँगा। तो प्याज डालने के बाद इसे मैं अच्छे से मिक्स कर देता हूँ इसके साथ। तो यहाँ पर हमें फ्लेम को लो ही रखना है, अगर आप फ्लेम को हाई रखोगे तो आपकी प्याज जल जाएगी। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। तो देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगा। इसे मैं एक मिनट तक अच्छे से भून लूँगा क्योंकि अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल निकल जानी चाहिए। तो अदरक लहसुन के बाद इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ एक कटा हुआ टमाटर। टमाटर डाल दिया है मैंने। अभी इसे मैं अच्छे से इसमें मिक्स कर दूंगा। तो हमारा टमाटर भी इसमें अच्छे से मिक्स हो चुका है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ कुछ मसाले, जैसे कि दो चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच बिरयानी मसाला, आधा चम्मच हल्दी, दो चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच नमक। नमक चाहे तो आप अपने स्वाद के अनुसार भी इसमें डाल सकते हैं। तो ये सब मसाले डालने के बाद इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगा एक से दो मिनट तक। गैस की फ्लेम मीडियम ही रखिएगा। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ दो सौ ग्राम दही। तो दही डालने से पहले इसे मैंने अच्छे से फेंट लिया था, तो दही ऐड कर दिया है मैंने। अभी मैं इसे अच्छे से इसमें मिक्स कर दूंगा। तो देखिए दही को भी मैंने अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है। उसके बाद इसमें हल्का सा उबाल आने के बाद इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ आधा किलो चिकन। तो चिकन को मैंने अच्छे से साफ़ करके धो लिया था। अभी मैं चिकन इसमें ऐड कर दूंगा।
तो चिकन ऐड करने के बाद इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ थोड़े से पुदीना के पत्ते और थोड़ी कटी हुई हरी धनिया। तो ये सब डालने के बाद इसे मैं अच्छे से मिक्स कर देता हूँ। चिकन में अच्छे से मसाले मिक्स होने चाहिए। गैस की फ्लेम आप मीडियम ही रखिएगा। तो देखिए, चिकन को भी मैंने अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर दिया है। उसके बाद मैं इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट तक पका लूँगा। तो दूसरी तरफ हमारे पानी में भी उबाल आ चुकी है। तो अभी हम इस पानी में ऐड कर रहे हैं एक चम्मच तेल। तेल डालने के बाद इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ दो चम्मच नमक। तो नमक इसमें मैं दो चम्मच इसलिए ऐड कर रहा हूँ क्योंकि हम जब चावल का पानी जब छान लेंगे तभी पानी के साथ भी नमक चला जाएगा। <clears throat> तो नमक डालने के बाद इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ आधा नींबू का रस। नींबू का रस मैं इसलिए ऐड कर रहा हूँ क्योंकि हमारे चावल अच्छे से और खिले खिले बनेंगे। तो उसके बाद मैं इसमें चावल ऐड कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो बासमती चावल लिया है। चावल को मैंने अच्छे से धो कर रखा था। तो चावल को भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। उसके बाद इसको मैं एक बार चला लूँगा और हमें चावल को मीडियम फ्लेम पर आठ से दस मिनट पकाना है और एटी परसेंट ही पकाना है। तो यहाँ पर हमारा चिकन भी तैयार हो चुका है। तो चिकन को मैंने आठ सॉरी दस से बारह मिनट तक अच्छे से पका लिया था और बीच-बीच में भी इसे एक दो बार चला लिया था। तो हमारा चिकन अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अभी हम इसे ढककर गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे चावल भी अच्छे से पककर हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैंने चावल को 80% ही कुक किया है। तो चावल भी अभी कुक हो चुके हैं। उसके बाद मैं इसकी गैस की फ्लेम ऑफ कर देता हूँ और इसके बाद हम चावल को छान लेंगे। तो धीरे-धीरे करिएगा क्योंकि चावल गर्म होते हैं। और उसके बाद इसे मैं पाँच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दूंगा। तो यहाँ पर हमारे चिकन के मसाले में हम चावल को ऐड कर देंगे। आप चाहो तो दो लेयर भी बना सकते हो। तो देखिए चावल को मैंने इसमें ऐड कर दिया। उसमें मैं उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ पीला फूड कलर। तो एक फूड कलर में मैंने थोड़ा सा पानी मिक्स कर दिया था। और उसके बाद मैं इस पर ऐड कर रहा हूँ हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ थोड़ी सी तली हुई प्याज।
और अभी हम इसे ढककर तवे पर 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर दम देने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने तवा को गर्म होने के लिए रखा था। उसके बाद इस पर रखेंगे पानी से भरा हुआ एक पतीला, क्योंकि हम दम देने के लिए इसको पैक हो जाए। तो 15 मिनट के बाद हमारी फाइनली बिरयानी रेडी हो चुकी है। अभी मैं आपको सर्व करके दिखाता हूँ। सो हमारी बिरयानी तैयार है। आपको कैसी लगी है chicken dum biryani की रेसिपी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आपको कौन सी नई रेसिपी चाहिए वो भी मुझे कमेंट करिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले एक नई वीडियो के साथ।